बॉल्यून के दिल्चस्प खबरों के लिए इस बेल को प्रेस कीचिए ताकि हम आप तक खबरे पहुँचा सके एक आक्ट्रिस की जिन्दगी होती है काफी मुश्किल अच्छा काम करने के साथ साथ उनको हमेशा सुन्दर भी लगना होता है और इसी लिए हमारी आक्ट्रिस को करना परता है काफी कुछ पर अगर आप भगवान की बनाई हुए चीजों से खेलेंगे तो कभी न कभी भगवान भी आपके साथ खेल ही लेते हैं आज हमोना आक्ट्रिस की बात करेंगे जिनोंने अपने चैरे से किया खिलवार और उसका नतीज़ा नहीं हुआ कुछ अच्छा पॉलिवुड में हमेशा फाल्तू की बाते और हरकते करने के लिए राखी साउंद रही है काफी मशूर पर इसके अलावा और भी काफी चीज़े हैं जिसने रखा राखी को न्यूज में राखी साउंद ने बहुत कोशिश की कि वो लग सके जवान और हसीन जिसके लिए उन्होंने किया काफी खिलवार अपने शरीर के साथ और की काफी अजीब अजीब तरे की सरजरीज लेकिन फायदा कुछ भी नहीं राखी साउंद में टालेंट और दिमाग तो कभी था ही नहीं पर आप लगता है अच्छी शकल भी नहीं रही आईशा टाक्या टार्जन दो वंडर कार की अक्ट्रिस आईशा टाक्या ने शाहदी इंडास्ट्री में कोई वंडर किया होगा लेकिन फिर आईशा ने एक ऐसी चीज की जिससे करने के बाद सभी चौक गए आईशा भी कर वैठी अपने चेहरे से खिलवार आईशा टाक्या ने किया अपने होटो का ओपरेशन और अपने चेहरे से जूर्या हटाने की कोशिश की लेकिन आईशा की नए चेहरे ने चुका दिया सभी को और लोग उनकी हसी उडाने से नहीं रुक पाए अनुश्का शर्मा अनुश्का शर्मा ने 2008 में फिल्म रप ने बना दी जोडी से रखा था इंडास्ट्री में कदम पर बॉलुवूड में कामयाभी मिलने के कुछी टाइम बाद अनुश्का ने भी कर दिया खिलवार रप की दी हुई चीजों से अनुश्का शर्मा ने किया अपने होटो का उपरेशन और इसकी वज़ा से अनुश्का का काफी मजाग भी बन गया था अनुश्का को कहा गया कि उनकी शकल लग रही है काफी मशूर काटून डॉनल डॉक की तरह लेकिन अनुशका ने ये अफाव का जवाब देना कभी उचित नहीं समझा और चुप चाप ध्यान लगाया अपने करियर को आगे बढ़ाने में कोईना मित्रा एक समय था जब कोईना मित्रा थी आईटेम गानों के लिए मशूर लेकिन फिर कोईना मित्रा ने किया कुछ ऐसा जिसने लगा दिया उनके बॉलुवूड करियर पर फिल स्टॉप अपने हातों से नहीं पर अपनी इच्छा से ही करवाया था कोईना मित्रा ने नाग का काम खरा और अफाओ के मतावे कोईना को अपनी खराब नाग ठीक करने के लिए भरनी पड़ी एक भारी की मत पर बॉलुवूड की बाकी आक्ट्रस की तरह कोईना नहीं शर्माई कहने से कि उन्होंने किया था अपने नाग का ओप्रेशन कोईना का मानना है कि ये थी उनकी जिन्दगी की सबसे बड़ी गलती इस ओप्रेशन के बाद कोईना की खुबसूर्ती तो हुई ही खराब पर उनका कर्यर भी काफी खराब हो गया